आगरा के प्रक्यार डॉक्टर होमियोपैथिक जगत में अलत पहचान रखने वाले आर.स पारिक को पदमश्वी पुषकार से सम्मानित किया जाएगा। डॉक्टर आरेस पारिक को पदमश्री सम्मान मिलने की घुशना के बाद से परिवार में खुशी की लहन और उस्सा है वहीं इस सम्मान की घुशना के बाद से परिजन एक दूसरी को मिठाई खिला कर बधाई दे रहे हैं अपने संघर्ष से होमेपैथिक कोदेश विदेश में पहचान दिलाने वाले डॉक्टर आरेस पारिक को पदमश्री पुरुसकार दिया जाएगा डॉक्टर आरेस पारिक ने कहा कि मैं बहुत खुश हूँ जब मुझसे पूछा गया कि क्या मैं पदमश्री पुरुषकार को सुविकार करना चाहता हूं तो मुझे बड़ी खुशी हुई मैंने कहा हाँ क्या है मेरे लिए गौरब की बात है जो अन्वरत मेनत थी उसको रिगर्णाइज किया गया इसको मैंने एक साधान पैती के इस तर से उच्छ व्यज्यानिक इस तर तब पहुंचाने की कोशिश करी और उसका प्रभाव यह हुआ कि पूरे देश में ही यह पद्धती जो है व्यज्यानिक तरीके से मानेता प्राप्त करती चली गई प्रिकिस्तकों का मान बढ़ा उनको एक मार दर्शन मिला तेरी घर में ही जो मेरे पुत्र जो में बड़े वाले बेटे हैं वो वेल क्वालिफाइड होकर के प्रैक्टिस करने लगे और अपनी प्रैक्टिस को इतने उच्छे लेवल के उपर लेगे कि विश्व में जो हमा जो है उसका अब तक जो है यूज्वली जो अध्यक्ष होता था इंटरनेशनल प्रेस्डेंट वो या तो अमेरिका से होता था या जर्मनी से होता था इंगलेट से होता था और मुझे बड़ा गर्व है कि वो पहले भारती थे जो इंटरनेशनल एसोशेशन के प्रेस्डे पैथिक को कम योग्जी मानते थे हमने लगातार होमेयपेथी की सेवा लोगों को दी है जिससे लोगों को लाग हुआ है लोग होमेपैथी से स्वस्त होकर लाब ले रहे हैं मुझे पदम श्री सम्मान दिया गया है उसके लिए मैं सभी नवाद की बात है कि कितने बड़े सम्मान से मुझे नवाजा गया है मून न्यूस के लिए अनेल चौधरी के निपो